Good morning everyone. Welcome to all of you. This is Pooja. Today we are starting new topic that is molecular basis of inheritance. इसके अंतर्गत हम लोग ये सभी टॉपिक्स पढ़ेंगे। आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा वो रहेगा द DNA, यानी कि Gentic materials क्या है, DNA और आरएनए। तो पर्टिकुलर इस वीडियो में हम लोग DNA के बारे में पढ़ेंगे एंड नेक्स्ट वीडियो में हम लोग आरएनए Gentic material के बारे में पढ़ेंगे। ओके, एंड नेक्स्ट टॉपिक रहेगा the search of genetic material, RNA world, replication, transcription, genetic code, translation, regulation of gene expression, human genome project and last topic रहेगा DNA फिंगरप्रिंटिंग। तो वन बाय वन करके ये सभी के सभी टॉपिक हम लोग पढ़ने वाले हैं। नाउ अगर बात करें कि what is genetic material, genetic material क्या है एक्चुअल में, DNA या फिर आरएनए, तो दोनों ही Gentic material हमारे हैं, DNA भी एंड आरएनए भी। यानी कि जो Gentic material है वो हमारे पास टू टाइप्स का है, DNA as well as RNA. जो DNA Gentic material है ये मोस्ट ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म में देखने को मिलता है, यानी कि जो मोस्ट ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म है उनमें जो Gentic material है वो क्या है, DNA Gentic material है। ओके, एंड इसके साथ साथ जो आरएनए है, ठीक है, ये भी Gentic material है जैसे कि सम वायरसेस में। एंड इसका जो मोस्टली फंक्शंस है, इसके जो मोस्ट ऑफ फंक्शंस हैं वो क्या है, ये मैसेंजर की तरह वर्क करेगा, यानी कि जेनेटिक इन्फॉर्मेशन को जो कोड हैं, जो जेनेटिक कोड्स हैं, इनकी इन्फॉर्मेशन को ये कैरी आउट करेगा। एंड एडाप्टर की तरह वर्क करेगा, ट्रांसफ़र आरएनए, स्ट्रक्चरल आरएनए यानी कि राइबोसोमल आरएनए। इसके साथ साथ कुछ केसेस में जो आरएनए है ये कैसे बिहेव करेगा, कैटालिटिक मॉलिक्यूल्स की तरह बिहेव करेगा। तो जो आरएनए Gentic material है वो Gentic material भी है, इसके साथ साथ इसके अदर फंक्शंस भी हैं। तो इसके अदर्स फंक्शंस के बारे में और Gentic material के बारे में जो आरएनए है वो Gentic material कैसे है, आरएनए वर्ल्ड वाले चैप्टर में पढ़ेंगे। तो हम लोग आरएनए वर्ल्ड टॉपिक का चैप्टर पढ़ेंगे, है ना। आरएनए वर्ल्ड हम लोगों को अलग से एक टॉपिक पढ़ना है इसके अंतर्गत, तो इसी में हम लोग डिस-, डिस्कस करेंगे कि Gentic material कैसे है एंड आरएनए ने अपने आप को कैसे इवॉल्व किया, कैसे जो मोस्ट स्टेबल Gentic material है that is RNA, उसमें कैसे ये अपने आप को इवॉल्व किया, तो इन सारी चीज़ों के बारे में पढ़ेंगे। ओके, तो आज हम फर्स्ट ऑफ ऑल देखेंगे कि DNA एक्चुअल में क्या है, है ना, DNA की स्ट्रक्चर्स क्या है, DNA की डिस्कवरी किसने किया, इन सारी चीज़ों के बारे में पढ़ेंगे।
द DNA, जो DNA है ये क्या है, डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोटाइड्स के पॉलीमर हैं, ठीक है। DNA क्या है, डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोटाइड्स के पॉलीमर हैं। एंड जो DNA की लेंथ है वो कौन डिटरमाइन करता है, नंबर ऑफ न्यूक्लियोटाइड्स। न्यूक्लियोटाइड्स के जितने नंबर्स होंगे वही उसकी DNA की लेंथ को डिफाइन करेंगे, उसकी लेंथ को डिटरमाइन करेंगे। अगर एक पेयर न्यूक्लियोटाइड्स प्रेजेंट है तो हम उसे क्या कहेंगे, एक बेस पेयर कहेंगे, है ना। और जो इनके न्यूक्लियोटाइड्स का जो नंबर है या जो DNA की लेंथ है ये हर एक ऑर्गेनिज्म में क्या करती है, वेरी करती है। This is also the characteristics of an organism, यानी कि हर एक ऑर्गेनिज्म का एक अपना कैरेक्टरिस्टिक ये फीचर है कि सभी में जो DNA में जो न्यूक्लियोटाइड का नंबर है वो अलग-अलग है। फॉर एग्जांपल बैक्टीरियोफेज, बैक्टीरियोफेज की जो एक स्पीसीज है five one seventy four, bacteriophage five one seventy four, इसके पास टोटल न्यूक्लियोटाइड्स के जो बेस पेयर हैं वो हैं five thousand three hundred eighty six, ठीक है। इसके पास कितने न्यूक्लियोटाइड्स हैं, five hundred three, five thousand three hundred eighty six इसके पास न्यूक्लियोटाइड्स हैं। एंड जो लेमडा है, बैक्टीरियोफेज की जो दूसरी स्पीसीज है लाइक बैक्टीरियोफेज लेमडा, इसके पास कितने बेस पेयर हैं, forty eight thousand five hundred two, है ना। तो ये क्या कर रहे हैं, इनके जो न्यूक्लियोटाइड्स के नंबर हैं या जो बेस पेयर हैं वो वेरी कर रहे हैं। ई कोलाई में कितने बेस पेयर प्रेजेंट होते हैं, four into six, four point six into ten the power six base pair present होते हैं, जो कि इनकी स्पेसिफिक कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स को शो करता है। एंड अगर ह्यूमन बींग्स की बात करें तो ह्यूमन की हैप्लॉइड सेल्स में, यानी कि जो स्पर्म है या एग है, उस सेल में DNA का कितना, कितने बेस पेयर प्रेजेंट है, three point three into ten the power nine base pair present है। Clear. Now what is genetic material, DNA और आरएनए। तो दोनों ही Gentic material हैं, DNA भी एंड आरएनए भी। इस वीडियो में पर्टिकुलर हम लोग DNA के बारे में डिस्कस करेंगे। Deoxyribonucleo nucleic acid, deoxyribonucleic acid that means DNA is the molecule that carries genetic information for the development and functioning of an organism. DNA क्या करता है, जो बायोलॉजिकली जो जेनेटिक इंफॉर्मेशंस है, है ना, जो जेनेटिक इंफॉर्मेशन है उसे एक पेरेंट्स से न्यू ऑफस्प्रिंग में कैरी आउट करता है।
नाउ जो DNA है, अगर डबल स्ट्रैंडेड DNA की बात करें तो जो डबल स्ट्रैंडेड DNA है उसमें आपको टू स्ट्रैंड देखने को मिलेंगे जो एंटी पैरेलल क्या होते हैं, अरेंज होते हैं। जो एंटी पैरेलल एक दूसरे से अरेंज होते हैं तो ये कैसा होता है, डबल स्ट्रैंडेड होता है। इसको हम लोग क्या कहते हैं, डबल हेलिक्स कहते हैं। यानी कि यहाँ पर ट्विस्टेड लेडर लाइक स्ट्रक्चर्स देखने को मिलती है जिसे क्या कहते हैं, डबल हेलिक्स कहते हैं। एंड जो DNA की ये बैकबोन है ये किसकी बनी हुई है, शुगर और फास्फेट की। इसके साथ साथ इनमें और क्या प्रेजेंट है, इसमें फोर टाइप के नाइट्रोजनस बेसेस प्रेजेंट हैं, है ना, एडेनिन, साइटोसिन, ग्वानिन, थायमिन। ये फोर टाइप्स के इसमें नाइट्रोजनस बेसेस प्रेजेंट हैं। The two strands are connected by chemical bond between the bases, यानी कि जो इनके बेस पेयर्स हैं, जो इनके बेस पेयर्स हैं एडेनिन और थायमिन, ये हाइड्रोजन बॉन्ड के थ्रू एक दूसरे से कनेक्ट होते हैं, है ना, हाइड्रोजन बॉन्ड की हेल्प, हाइड्रोजन बॉन्ड की हेल्प से कनेक्ट होते हैं। तो जो एडेनिन बेस पेयर है ये थायमिन बेस पेयर से टू हाइड्रोजन बॉन्ड के साथ अटैच होता है। एंड जो गाइन, जो ग्वाइनोसिन है एंड जो जो ग्वानाइन है ये साइटोसिन से थ्री हाइड्रोजन बॉन्ड के साथ अटैच होता है। यहाँ पर आप with the help of diagram देख सकते हैं, ये क्या है आपका, ये DNA है, है ना, डबल हेलिक्स ये DNA है, ये इसकी मेजर ग्रुप है and this is a minor group. यहाँ पर बेस पेयर्स को दिखाया गया कि बेस पेयर्स जो है वो एक दूसरे से कैसे अटैच हैं। तो जो एडेनिन है ये थायमिन से अटैच होगा एंड जो थायमिन है ये एडेनिन से, ठीक है। तो जो बेस पेयर्स हैं ये अल्टरनेट हो सकते हैं क्योंकि यही जेनेटिक कोड को कैरी करेंगे, है ना, यही जेनेटिक इन्फॉर्मेशन को कैरी करेंगे। तो इनका ऑर्डर बायोलॉजिकली स्पेसिफिक होता है कि ये किस ऑर्डर में अरेंज रहेंगे। एंड जो साइटोसिन है ये ग्वानिन से थ्री हाइड्रोजन बॉन्ड के साथ अटैच है। ये DNA की जो बैकबोन है ये शुगर एंड फॉस्फेट की बनी है, क्लियर। एंड टू स्ट्रैंड के बीच की जो डायामीटर है, टू स्ट्रैंड के बीच की जो लेंथ है, ठीक है, DNA के टू स्ट्रैंड के बीच की जो लेंथ है ये कितनी है, ट्वेंटी एंगस्ट्रॉन्ग है, ठीक है, ट्वेंटी एंगस्ट्रॉन्ग है ये, या फिर इसे टू एन एम भी कह सकते हैं। एंड जो एक हेलिक्स है इसके बीच की कितनी लेंथ है, तो एक हेलिक्स के बीच की लेंथ थ्री पॉइंट फोर एंगस्ट्रॉन्ग है, ठीक है, थ्री पॉइंट फोर एंगस्ट्रॉन्ग है, सॉरी थ्री पॉइंट फोर एन एम है। अभी हम यहाँ एन एम में बात कर रहे हैं तो नैनोमीटर में, तो थ्री पॉइंट फोर नैनोमीटर है। एंड यहाँ पर आप देख सकते हैं जो टू स्ट्रैंड के बीच में जो दो बेस पेयर हैं, ठीक है, जो इनके दो बेस पेयर इनके बीच में, इनके बीच में कितनी दूरी होती है, तो इनके बीच में zero point three four nanometre होती है, ठीक है, कितनी, zero point three four nanometre. Clear. Now next बात करते हैं कि हु डिस्कवर्ड DNA. DNA की सबसे पहले किसने स्टडी किया, DNA को सबसे पहले किसने रिकॉग्नाइज्ड किया, तो DNA को सबसे पहले Swiss biologist Johann Friedrich Miescher ने 1869 में ह्यूमन की जो वाइट ब्लड सेल्स हैं, यानी कि जो डब्ल्यू बी सी सेल्स थी, उसमें उन्होंने स्टडी किया, उसमें उन्होंने इसकी आइडेंटिफाई किया कि जो DNA है उसका मॉलिक्यूलर जो स्ट्रक्चर्स है, ये मॉलिक्यूल्स जो वहाँ पर प्रेजेंट हैं वो ये हैं, तो उन्होंने ये चीज़ बताया। इसके बाद जब डबल जो हम लोग डबल हेलिक्स स्ट्रक्चर्स पढ़ते हैं, DNA की डबल हेलिक्स जो मॉडल पढ़ते हैं, इसको किसने डिस्कवर किया, तो इसे डिस्कवर किया बाद में वॉटसन, ठीक है, James Watson and Francis Crick ने। क्लियर। और उन्होंने बताया कि जो DNA है ये क्या जेनेटिक इन्फॉर्मेशन को स्टोर करता है एंड इस जेनेटिक इन्फॉर्मेशन को एक पेरेंट ऑर्गेनिज्म से जो न्यू ऑफस्प्रिंग ऑर्गेनिज्म है उसमें ये ट्रांसफ़र करते हैं। नेक्स्ट इज, यहाँ पर फिर से एक DNA के डायग्राम को आपको समझाने के लिए बनाया गया है। This is a DNA structures, है ना। तो जो चीज़ अभी हमने ऊपर देखा कि हाँ ये क्या था, हमारा DNA था, ये DNA था और इसमें जो जो बेस पेयर्स प्रेजेंट हैं फोर टाइप के, ये guanine, cytosine and thymine and adenine, जो कि हाइड्रोजन बॉन्डिंग के साथ अटैच होते हैं, and this is a sugar phosphate जो कि DNA की बैकबोन है। क्लियर। नाउ अगर DNA की यूनिट की बात करें, यानी कि DNA की जो एक यूनिट है वो क्या है, this is a nucleotide. DNA की यूनिट क्या है, न्यूक्लियोटाइड, यानी कि न्यूक्लियोटाइड से पॉलीमराइजेशन करके DNA चैन का फॉर्मेशन करते हैं। तो न्यूक्लियोटाइड्स का कंपोनेंट्स कौन-कौन है, तो nucleotides are made up of three different components, that is sugar, phosphate groups and nitrogen bases. तो नाइट्रोजन बेसेस हमने देख लिए एंड जो यहाँ पर शुगर्स प्रेजेंट होती है वो पेंटोज शुगर प्रेजेंट होती है। इसके साथ साथ फास्फेट ग्रुप, ये थ्री जो डिफरेंट टाइप के बेसिक कंपोनेंट्स हैं ये आपस में बॉन्डिंग करके न्यूक्लियोटाइड्स का फॉर्मेशन करते हैं एंड न्यूक्लियोटाइड्स फिर से डाइएस्टर बॉन्ड के थ्रू अटैच करके नेक्स्ट क्या करते हैं, ये पॉलीमराइजेशन कर लेते हैं एंड DNA की पॉलीमर चैन का फॉर्मेशन कर लेते हैं।
नाउ यहाँ पर हमने एडेनिन की स्ट्रक्चर्स को दिखाया है, ये साइटोसिन, ये थायमिन एंड ये ग्वानिन। तो जो एडेनिन और जो ग्वानिन है ये क्या है, एक्चुअली में ये प्यूरिन्स होते हैं, ठीक है। एडेनिन ग्वानिन क्या है, ये प्यूरिन्स होते हैं। इनके पास टू रिंग्ड स्ट्रक्चर्स होती हैं, ठीक है। ये बेंजीन रिंग है और इसको हम इमीएडिजोल रिंग कहते हैं। इसमें यहाँ पर सिक्स मेंबर प्रेजेंट होते हैं एंड यहाँ पर इसमें थ्री मेंबर्स प्रेजेंट होते हैं, यानी कि इनके पास टोटल नाइन मेंबर प्रेजेंट होते हैं। क्लियर। और इसमें भी हमको नाइन मेंबर्स देखने मिलते हैं, यानी कि कार्बन हाइड्रोजन के बीच जो बॉन्डिंग है वो कितनी प्रेजेंट है, नाइन। इसके बाद जो साइटोसिन और थायमीन है इन्हें हम पायरिमिडीन्स कहते हैं। तो जो साइटोसिन और थायमीन है ये क्या है, सिंगल मेंबर्ड हैं। क्या है, इनके पास एक सिंगल रिंग है और सभी में कितने सिक्स सिक्स मेंबर्स प्रेजेंट होते हैं, यानी कि सिक्स कार्बन इसमें प्रेजेंट है और सिक्स कार्बन इसमें प्रेजेंट है, जो कि सिक्स नाइट्रोजन से बॉन्डिंग कर रखे हैं। यही जो फोर टाइप के नाइट्रोजन नाइट्रोजनस बेसेस हैं like adenine, thymine, cytosine, guanine, यही किसी भी DNA हेलिक्स की स्ट्रक्चर्स को फॉर्म करने के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं, है ना। इन्हीं नाइट्रोजनस बेसिस से अटैच होके शुगर से अटैच करेंगे, फिर फास्फोरिक एसिड से अटैच करके ही कंप्लीट न्यूक्लियोटाइड्स का फॉर्मेशन करेंगे। यहाँ पर आपको एक न्यूक्लियोटाइड्स दिखाया गया है, ये क्या है, दिस इज अ न्यूक्लियोटाइड्स. ये हमारी पेंटोज शुगर है, ठीक है, डीऑक्सीराइबोज शुगर है। इससे नाइट्रोजनस बेसिस ने बॉन्डिंग की है। जो यहाँ पर ये बॉन्ड बना है ये क्या है, एन ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड। जो नाइट्रोजनस बेसिस हैं, ठीक है, एडेनिन, प्यूरिन, ग्वानिन, साइटोसिन, ये जब शुगर से अटैच करते हैं पेंटोज शुगर से, तो ये पेंटोज शुगर के फर्स्ट कार्बन से अटैच करते हैं। एंड यहाँ पर इनके जो नाइट्रोजन, जो इनके कार्बन की बॉन्डिंग होगी ये डिफरेंट हो सकती है, यानी कि प्यूरिन एंड पिरिमिडिन्स में। तो इसके बाद अगर अभी यहाँ देखा जाए कि अभी यहाँ पर फास्फोरस अटैच नहीं किया है, ठीक है, सपोज करिए यहाँ पर अभी फास्फोरस ने जो फास्फेट ग्रुप है उसने अटैच नहीं किया है, तो हम इतने कंपोनेंट को क्या कहेंगे, इसको हम लोग न्यूक्लियोसाइड कहेंगे। क्या कहेंगे, इसे हम लोग न्यूक्लियोसाइड कहेंगे, ठीक है। तो जो न्यूक्लियोसाइड में जब फास्फोरस आकर अटैच कर लेता है तब हम इसे कम्प्लीटली न्यूक्लियोटाइड कहने लग जाते हैं। तो जब एक फास्फोरस आके फास्फोरस एक फास्फोरस आकर जब शुगर से या जो हमारे पास डीऑक्सीराइबोज शुगर से इससे जब आकर अटैच करेगा तो इस बॉन्ड को हम कहेंगे फास्फोएस्टर बॉन्ड। क्या कहेंगे, फास्फोएस्टर बॉन्ड, यानी कि फास्फोरस का एक बॉन्ड और जो हमारा डीऑक्सीराइबोज शुगर है इसका फिफ्थ कार्बन इससे बॉन्डिंग कर लेगा, तब हम इसे क्या कहेंगे, फास्फोएस्टर बॉन्ड कहेंगे। अगर यहाँ पर ए और दो आकर फास्फेट ऐड हो जाएंगे, अगर दो और फास्फेट ग्रुप आके अटैच हो जाएंगे तो जो इनके बाद बीच में फास्फोरस और फास्फोरस के बीच में जो बॉन्डिंग बनेगी इसे फास्फो एनहाइड्राइड बॉन्डिंग कहेंगे। ठीक है, क्या कहेंगे, फास्फो एनहाइड्राइड बॉन्ड कहेंगे। नाउ इस डायग्राम में आपको दिखाया गया है कि जो न्यूक्लियोटाइड्स था हमारे पास, ये हमारे पास एक कम्प्लीटली न्यूक्लियोटाइड्स था। ठीक है, तो अब न्यूक्लियोटाइड्स क्या करने जा रहा है, पॉलीमराइजेशन करने जा रहा है, यानी कि एक न्यूक्लियोटाइड्स अपने नेक्स्ट न्यूक्लियोटाइड से अटैच करेगा, है ना, एंड क्या करेगा, पॉलीमराइजेशन करके DNA की चैन का फॉर्मेशन करेगा। तो एक न्यूक्लियोटाइड्स ने जब दूसरे वाले न्यूक्लियोटाइड से अटैच किया तो फर्स्ट न्यूक्लियोटाइड का three prime carbon second nucleotide के फोर फिफ्थ प्राइम कार्बन से अटैच करेगा एंड इस बॉन्ड को क्या कहेंगे, इस बॉन्ड को कहेंगे फास्फोडाइएस्टर बॉन्ड। क्या कहेंगे, फास्फोडाइएस्टर बॉन्ड, है ना, इसे कहेंगे फास्फोडाइएस्टर बॉन्ड, इसे फास्फोडाइएस्टर बॉन्ड कहेंगे। तो जो DNA का जो फॉर्मेशन होता है तो वो किस अरेंज में होता है, five to five prime to three prime direction में होता है। ठीक है, क्योंकि जो न्यूक्लियोटाइड्स, जो फर्स्ट न्यूक्लियोटाइड्स है उसका फाइव प्राइम फ्री है एंड जो लास्ट हमारे पास न्यूक्लियोटाइड है उसका थ्री प्राइम फ्री है। तो जो DNA का फॉर्मेशन हुआ, जो DNA के न्यूक्लियोटाइड्स का अरेंजमेंट है वो कैसा है, five prime to three prime. Clear. Now next is, उसी चीज़ को यहाँ पर फिर से मेंशन किया गया है कि पायरिमिडीन्स क्या हैं, प्यूरिन्स क्या हैं, जो अभी हमने डिस्कस किया। प्यूरिन्स में हमारे दो बेस पेयर्स आते हैं, adenine and guanine, and pyrimidines के अंतर्गत साइटोसिन, थाइमिन एंड यूरेसिल आता है। क्लियर। नाउ जो टू स्ट्रैंड हैं वो क्या करते हैं, अपोजिट डायरेक्शन में रन करते हैं। क्या करते हैं, अपोजिट डायरेक्शन में रन करते हैं, यानी कि एक का formation five prime to three direction में होगा एंड जो दूसरा हमारे पास स्ट्रैंड है उसका फॉर्मेशन, तो जो एक जो एक स्ट्रैंड है उसका formation five to three direction में होगा एंड जो दूसरा एंटी पैरेलल है उसका formation five to three prime end होगा, है ना, जिसका formation five to three end ही होगा, बट एक इस एक पैरेलल ग्रो करेगा एंड एक एंटी पैरेलल ग्रो करेगा।
क्लियर? तो I hope आपको यहाँ तक अच्छे से समझ में आया होगा। एंड जो इनकी कॉइलिंग है, है ना, जो DNA की कॉइलिंग है, यानी कि जो DNA इस तरीके से एंटी पैरेलल रन करता है, ये कैसा है, राइट हैंडेड कॉइलिंग देखने को मिलेगा। ठीक है, राइट हैंडेड कॉइलिंग देखने को मिलेगा। एंड इसकी पिच की तो हमने बात कर ली, 3.4 एन एम थी, है ना, इनको हमने पहले ही डिस्कस कर लिया। जो इनकी पिच थी वो एच हेलिक्स की वो कितनी थी, 3.4 एन एम। एंड डिस्टेंस जो एक बेस पेयर है उसके बीच में, यानी कि जो यहाँ पर दो हाइड्रोजन बेस पेयर थे, सॉरी जो यहाँ पर दो नाइट्रोजन बेस पेयर्स थे जो हाइड्रोजन बॉन्ड के साथ अटैच थे, उन दोनों बेस पेयर के बीच में कितना डिस्टेंस है, तो वो है 0.34 एन एम। नाउ यहाँ पर आपको क्रोमोसोम का लोकेशन दिखाया गया है, यानी कि जो एक्चुअल में DNA है वो कहाँ प्रेजेंट है। तो ये आपकी सेल्स है, सेल के अंदर ये न्यूक्लियस प्रेजेंट है। न्यूक्लियस के अंदर हम ह्यूमन बींग्स के पास 23 पेयर्स क्रोमोसोम प्रेजेंट हैं। और इस क्रोमोसोम के अंदर, ये क्रोमोसोम एक्चुअल में क्या है, ये कंडेंस फॉर्म ऑफ DNA है। DNA का कंडेंस फॉर्म ही है, कॉइल्ड फॉर्म है। तो इस क्रोमोसोम के अंदर क्या प्रेजेंट है, DNA मॉलिक्यूल प्रेजेंट है। ठीक है, इस क्रोमोसोम के अंदर क्या प्रेजेंट है, DNA मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट है, जो कि जेनेटिक इंफॉर्मेशन को नेक्स्ट प्रोजेनी में, नेक्स्ट ऑफस्प्रिंग में कैरी आउट करता है। क्लियर। नाउ जो DNA है तो इसका इम्पोर्टेंट रोल सेल डिवीज़न में भी है, क्योंकि जब सेल डिवाइड करती है उसी समय Genetic material का एक्सचेंज भी होता है, है ना, Genetic material के बीच में क्रॉसिंग ओवर होता है, तो ये सारी चीज़ें सेल डिवीज़न के दौरान ही पॉसिबल हो पाती हैं। तो जो क्रोमोसोम है वो न्यूक्लियस के अंदर प्रेजेंट है एंड क्रोमोसोम के अंदर क्या प्रेजेंट है, DNA प्रेजेंट है। तो एक्चुअल DNA का जो जेनेटिकली एक्सचेंज है वो कहाँ होता है, during cell division. Clear. I hope यहाँ तक आपको चीज़ें अच्छे से समझ में आई होंगी। आल्दो मैं मानती हूँ कि थोड़ा बहुत अच्छे से मैं यहाँ पर एक्सप्लेन नहीं कर पाई हूँ या बहुत अच्छे से चीज़ों को अलग-अलग मेंशन करके नहीं समझा पाई हूँ, बट यहाँ पर नोट्स आपके लिए बहुत ही अच्छा हमने बना दिया है। यहाँ से आप अपने लिए अच्छा सा नोट्स बना सकते हैं एंड आपको ये पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, इसकी लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। ओके, तो यहाँ से आप अच्छे से नोट्स बना लीजिए, आप इसको अपने आप से भी एक बार अच्छे से रीड कर लीजिए, है ना।
तो आई होप चीज़ें यहाँ तक आपको अच्छे से समझ में आई होंगी। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे कि जो हमारे पास DNA मॉलिक्यूल्स का फॉर्मेशन हुआ है, यानी कि जो ये हमारे पास लूज अरेंजमेंट में जो हमारे पास DNA मॉलिक्यूल प्रेजेंट है, ये किस तरीके से एक इतने छोटे से डायमीटर के अंदर, यानी कि जो हमारे पास न्यूक्लियस है इसके अंदर कैसे अपने आप को अरेंज करेगा, DNA की पैकेजिंग कैसे होगी, इन सारी चीज़ों के बारे में नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। Clear? So thanks for watching. Till then, bye bye, take care.